नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में Infinix Zero five G versus Xiaomi Mi eleven Lite का फुल डेप्थ कंपैरिजन करने वाले हैं। इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दूसरे स्मार्टफोन की जानकारी भी आपको वीडियो के लास्ट में देंगे। सबसे पहले बात करते हैं दोनों फ़ोन के डायमेंशन की। दोनों फ़ोन की लेंथ की बात करें तो ज़ीरो फाइव जी में six point six four inch जबकि Mi eleven Lite में six point three two inch की लेंथ मिलती है, जो कि ज़ीरो फाइव जी से कम है। विड्थ की बात करें तो ज़ीरो फाइव जी में थ्री पॉइंट ज़ीरो वन इंच जबकि Mi eleven Lite में two point nine eight inch की विड्थ मिलती है, जो कि ज़ीरो फाइव जी से कम है। बात करें थिकनेस की तो ज़ीरो फाइव जी में ज़ीरो पॉइंट थ्री फोर इंच जबकि Mi eleven Lite में ज़ीरो पॉइंट टू सेवन इंच की थिकनेस मिलती है। अब बात करते हैं वेट की तो ज़ीरो फाइव जी में एक सौ निन्यानवे ग्राम्स जबकि Mi eleven Lite में एक सौ सत्तावन ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है। तो चलिए अब हम डिस्प्ले को कंपेयर करते हैं। डिस्प्ले टाइप की बात करें तो ज़ीरो फाइव जी में I P S L C D जबकि Mi eleven Lite में A M O L E D की डिस्प्ले मिलती है। एस्पेक्ट रेशियो ज़ीरो फाइव जी में बीस दशमलव पाँच रेशियो नौ जबकि Mi eleven Lite में बीस रेशियो नौ मिलता है। डिस्प्ले साइज की बात करें तो ज़ीरो फाइव जी में six point seven eight inches जबकि Mi eleven Lite में six point five five inches मिलती है। Display resolution zero five G में ten eighty by two thousand four hundred sixty और Mi eleven Lite में ten eighty by two thousand four hundred मिलता है। Screen to body ratio zero five G में चौरासी दशमलव सात एक प्रतिशत जबकि Mi eleven Lite में पिचासी दशमलव दो पाँच प्रतिशत मिलता है। बात करें पी पी आई डेंसिटी की तो ज़ीरो फाइव जी में तीन सौ छियानवे पिक्सेल प्रति इंच जबकि Mi eleven Lite में चार सौ दो पिक्सेल प्रति इंच मिलती है। अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्स यानी विशेषताएं की, जो कि mobile फ़ोन का महत्वपूर्ण हिस्सा है। अब बात करते हैं सबके पसंदीदा फीचर्स कैमरा की। दोस्तों, सबसे पहले बात करें मेन कैमरा की तो ज़ीरो फाइव जी में तीन कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि प्राइमरी कैमरा, टेलीफोटो कैमरा और आखिर में डेप्थ कैमरा देखने को मिलता है। और Mi eleven Lite की बात करें तो इसमें भी हमें तीन कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि primary camera, ultra wide angle camera और आखिर में मैक्रो कैमरा देखने को मिलता है। बात करें वीडियो कैमरा की तो दोनों फ़ोन में आठ डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं।
अब बात करें फ्रंट कैमरा यानी कि सेल्फी कैमरा की तो Zero five G में सिंगल कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि पांच डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं और Mi eleven Lite में भी सिंगल कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें चार डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं। आइए अब बात करते हैं हार्डवेयर के बारे में, जिसमें हम C P U, G P U, RAM की इंफॉर्मेशन देखते हैं। हार्डवेयर में सबसे पहले C P U, जो कि स्पीड के हिसाब से देखा जाए तो फ़ोन में सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है, उसकी डिटेल्स देखते हैं। G P U की बात करें तो Zero five G में Mali G sixty eight M C four जबकि Mi eleven Lite में Adreno six hundred eighteen मिलता है। चिपसेट की बात करें तो Zero five G में MediaTek Dimensity nine hundred M T छह आठ सात सात और Mi eleven Lite में Qualcomm Snapdragon seven hundred thirty two G मिलता है। बात करें रैम की तो Zero five G में आठ गीगाबाइट की रैम मिलती है, जबकि Mi eleven Lite में दो वेरिएंट देखने को मिलता है, जिसमें छह गीगाबाइट आठ गीगाबाइट रैम मिल जाती है। बात करें इंटरनल मेमोरी, जिसको हम स्टोरेज भी कहते हैं, वो Zero five G में एक सौ अट्ठाईस गीगाबाइट की स्टोरेज मिलती है, जबकि Mi eleven Lite में दो वेरिएंट देखने को मिलता है, जिसमें एक सौ अट्ठाईस गीगाबाइट एक सौ अट्ठाईस गीगाबाइट स्टोरेज मिल जाती है। एक्सपैंडेबल मेमोरी की बात करें तो Zero five G में up to two hundred fifty six gigabytes जबकि Mi eleven Lite में up to five hundred twelve gigabytes है। ऑपरेटिंग सिस्टम दोनों फ़ोन में एंड्रॉयड we eleven देखने को मिलती है। बैटरी Zero five G में पाँच हज़ार एम ए एच जबकि Mi eleven Lite में चार हज़ार दो सौ पचास एम ए एच देखने को मिलती है। आइए अब मेन फीचर को देखते हैं। कलर्स की बात करें तो Zero five G में दो कलर्स जबकि Mi eleven Lite में तीन कलर्स ऑप्शन मिलते हैं। सब इन्फॉर्मेशन देखने के बाद बात करें प्राइस की तो Zero five G में एक ही वेरिएंट देखने को मिलता है, जो कि आठ गीगाबाइट रैम एक सौ अट्ठाईस गीगाबाइट स्टोरेज के साथ उन्नीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपीस में मिल जाता है। वही अगर बात करें Mi eleven Lite की तो उसमें दो वेरिएंट देखने को मिलते हैं, जो कि छह गीगाबाइट रैम एक सौ अट्ठाईस गीगाबाइट स्टोरेज के साथ तेईस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपीस, आठ गीगाबाइट रैम एक सौ अट्ठाईस गीगाबाइट स्टोरेज के साथ तेईस हज़ार सात सौ उन्नीस रुपीस में मिलते हैं। दोस्तों अब बात करते हैं प्रॉन्स एंड कॉन्स यानी कि फ़ायदे और नुकसान की तो Infinix Zero five G में सात फ़ायदे और दो नुकसान देखने को मिलता है, जबकि बात करें Xiaomi Mi eleven Lite की तो उसमें आठ फ़ायदे और चार नुकसान देखने को मिलता है।
फाइनली बात करें है रिजल्ट की तो डिस्प्ले में Mi eleven Lite आगे है, मेन कैमरा में Mi eleven Lite आगे है, फ्रंट सेल्फी कैमरा में दोनों फ़ोन सेम ही है, परफॉर्मेंस में Mi eleven Lite आगे है। दोस्तों, अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फ़ोन को भी देख लेते हैं। पहले कॉम्पिटिटर फ़ोन की बात करें तो उसमें Xiaomi Redmi Note ten है, दूसरा Xiaomi Redmi Note ten Pro है, तीसरा Infinix Zero eight i है और लास्ट कॉम्पिटिटर फ़ोन की बात करें तो उसमें Xiaomi Poco X three है। और ये सारे फ़ोन की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है या आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज़ लाइक करना मत भूलना।